जहां देश कोरोना वाइरस जैसी घातक बिमारी से जूज रहा है और सभी को लागडाउन के दोरान घरों में ही रहने की ताकित दी जा रही है तो वहीं खंडवा जीले के मुंदी नगर में सरे आम लागडाउन की धज्य उड़ाई जा रही है और सोसल डिस्टेंसिंग का भी पालन नहीं किया जा रहा है जहां लोगों के जरूरत को देखते हुए किराना सब्जी की दुकानों को सुबह आठ से बारा बज़े तक खुलते रहने की आज़ेस दे दी है तो वहीं मुंदी नगर में में रोड इस्ति दुकानों पर लगातार भीड बढ़ती जा रही है साथ ही आए जिन बाहर से आए हुए लोगों के मुंदी में आगमन के बढ़ते ही जा रहा है तो वहीं किराना वाले और सब्जी वाले अपनी मन मर्जी चला रहे है जहां देखो वहां भी लगागर खड़े कर रहे है लागडाउन के कुछ दिनों तक ही सोसल डिस्टेंसिंग का पालन किया गया जैसे जैसे लागडाउन की तारीक बढ़ती गई वैसे वैसे लागडाउन और सोसल डिस्टेंसिंग की धज्या उड़ती गई आज भी बाजार में इस तरीके की भीड नजरा रही है जैसे कि देश में कुछ हो ही नहीं रहाओ जिसमें किराना वाले वेपारियों ने तो हधी कर दी है कि ग्रहकों से सोसल डिस्टेंसिंग का पालन तक नहीं करवा रहा है। आप देख सकते हैं किस प्रकार की राणा पर भीड लगी हुई है और यहां तक की मोबाइल दुकानों पर भी अधिक संख्याय भीड नजरा रही है। जहां देखो वहां लोगों की भीड जमा है और बाहर के लोगों का आवा गमन इतना बढ़ गया है कि वापस से मुंदी मे ट्रेफिक जाम लगने लगा है। अगर प्रसासन ने इस और कोई ध्यान नहीं दिया तो कोरोना के लिश्ट में मुंदी का नाम जुनने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। मुंदी से सारुक मंसुरी की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें